नवश्चार जी केंद्रिय कृष्षी एवं किसान कल्यान मंत्री स्रीमान नरेंद्र सिनी तोमर जी चत्रीश गड के मुख्य मंत्री स्रीमान भुपेश बगेल जी मंत्री मंडल के मेरे अन्य सहयोगी स्री पुरुशतम रुपाला जी स्री कैलास चौधरी जी, बहन शोभा जी, 36 गड़के पुर्व मुख्यमंत्री, स्री रमन्ची जी, नेता विपक्ष, स्री धर्मपाल कौशिक जी, क्रिशी शिक्षा से जुड़े सभी वाई चांसेलर, डाइरेक्टर्स, वैज्ञानिक साथी और मेरे प्यारे किसान, भाईयों और बहनों। हमारे हाँ उत्तर भारत में गाग और भड़ुरी की क्रिसी समद्धी कहावतें बहुत लोगप्रिय रही हैं। गाग ने आज से कई शताब दी पहले कहा था, जेते गहरा जोते खेत, परे बीज फल देते देत, यानि खेत की जुताई जितनी गहरी की जाती हैं, बीज बोने पर उपज भी उतनी ही अधिक होती हैं। ये कहावतें भारत की क्रिशी के सेंकडो साल पुराने अनुभावों के बाद बनी हैं। ये बताती हैं कि भारतिय क्रिशी हमेशा से कितनी वज्ञानिक रही हैं। क्रिशी और विज्ञान के इस तानमेल का निरंतर बढ़ते रहना 21 सदी के भारत के लिए बहुत जरूरी हैं। आज इसी से जुड़ा एक और एहम कदम उठाया जा रहा है हमारे देश के आधुनिक सोच वाले किसानों को इस समर्पित की जा रहा है। और छोटे-छोटे किसानों की जिन्दगी में बदलाव की आशा के साथ ये बहुत बड़ा बड़ी सौगात आज मैं मेरे देश के कोटी-कोटी किसानों के चर्णों में समर्पित कर रहा हूं। अलग-अलग फसलों की 35 नई वेराटीज आज जारी हुई हैं। आज राइपुर में नेशनल इंस्टिटूट्स ओप बायोटिक स्ट्रेस मेनेजमेंट का लोकारपन भी हुआ है। चार एग्रिकल्चर उनिवर्सिटिज को ग्रीन केंपस एवार्ड भी दिये गए हैं। मैं आप सभी को देश के किसानों को, कुरुशी वैज्यानिकों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं। साथियों, बीते 6-7 सालों में, साइन्स और टेक्नलोजी को खेती से जुड़ी चुनोतियों के समाधान के लिए प्रात्फिक ताके आधार पर उप्योग किया जा रहा है। विशेश रुप से बदलते हुए मौसम में, नई परिस्तितियों के अनुकूल, अधिक पोशन युक्त बीजों, इस पर हमारा फोकस बहुत अधिक है। हाल के वर्षों में अलग-अलग फसलों की ऐसी तेरा सो से अधिक सीड वेराइटी, बीज की विवितताएं तैयार की गई है। इसी स्रंखला में आज 35 और क्रॉप वेराइटी देश के किसानों के चरणों में समर्पित की जा रही है। ये क्रॉप वेराइटी ये बीच जल वायू परिवर्तन के प्रभाव से खेती की सुरक्षा करने और कुपोशन बुक्त भारत के अभियान में बहुत सहायक होने वाला ये हमारे वेज्ञानिकों की खोज का परणाव है। ये नई वेराइटीज मौसम की कई तरह की चुनोतियों से निपटने में सक्षम तो है ही। इन में पौश्टिक तत्व भी जादा है। इन में से कुछ वेराइटी, कम पानी वाले एक खेत्रों के लिए हैं, कुछ क्रॉप गंबीर रोगों से सुरक्षित हैं, कुछ जल्दी तयार हो जाने वाली हैं, कुछ खारे पानी में भी हो सकती है। यानी देश की अलग-अलग परिस्तितियों को ध्यान में रखते हुए इन्हें तयार किया गया है। 36 गड के National Institute of Biotic Stress Management के तौर पर देश को एक नया बैज्ञानिक काम के लिए राष्ट्रिय संस्थान मिला है। यह संस्थान मौसम और अन्य परिस्तितियों के बडलाव से पैदा हुई चुनवतियां। Biotic Stress इससे निपटने में देश के प्रयासों को वैज्ञानिक मारदर्शन मिलेगा, वैज्ञानिक सहायता हैं मिलेगी और वो बहुत बल देगा। यहां से जो मैन पावर ट्रेन होगा, जो हमारा युवादन तयार होगा, वैज्ञानिक मन मस्तिष के सिधार जो हमारा वैज्ञानिक तयार होगा, जो यहां पर समाधान तयार होंगे, जो सॉलूशन निकलेंगे, वो देश की क्रशी और किसानों की आए बढ़ाने में कारगर सिध्ध होंगे, साथियों हम सभी जानते हैं कि हमारे देश में फसलों का कितना बड़ा हिस्सा कीडों की वज़त से बरबाद हो जाता है, इस से किसानों का भी बहुत नुक्षान होता है, पिछले वर्ष ही कोरोना से लड़ाई के बीच में हमने देखा है कि कैसे टिड़ी दल, ने भी अनेक राज्यों में बड़ा हमला कर दिया था, भारत ने बहुत प्रयास करके तब इस हमले को रोका था, किसानों का जादा नुक्षान होने से बचाने का बर्पूर प्रयास किया गया था, मैं समझता हूँ किस नए संस्तान पर बहुत बड़ा दाईत्व हैं और मुझे विश्वास है कि यहां काम करने वाले विज्ञानी देश की उमीदों पर खरा उतनेंगे, साथियों, खेती किसानी को जब समुरक्षण मिलता है, सुरक्षा कबज मिलता है, तो उसका और तेजी से विकास होता है, किसानों की जमीन को सुरक्षा देने के लिए, उन्हें अलग-अलग चर्णों में 11 करोड सॉयल हेल्थ कार दिये गए हैं, इसकी वज़श से किसानों को अपनी जमीन है, उसकी क्या मर्यादा हैं, उस जमीन की क्या शक्ती हैं, किस प्रकार के बीच बोने से, किस प्रकार की फसल बोने से, अधिक लाब होता हैं, दवाईया कौन सी जरूरी पड़ेगी, फर्टिलाइजर कौन सा जरूरी पड़ेगा, ये सारी चीजें उस सोईल हेल्थ कार्ड के कारण, जमीन की सहत का पता चलने के कारण कि इसकी वज़े से किसानों को बहुत लाब हुआ है, उनका खर्चा भी कम हुआ है और उपज भी बड़ी है, उसी प्रकार से यूरिया की सत प्रतीशत से हंडेट प्रसेंट निम कोटिंग करके, हमने खात को लेकर होने वाली चिंता को भी दूर किया, किसानों को पानी की सुरक्षा देने के लिए, हमने सिंचाई परियोजनाएं शुरू की, दसकों से लड़की करीब करीब सो सिंचाई परियोजनाओं को पूरा करने का अभियान चला है, बहुत बड़ी बात्रा में बजेट लगा दिया इसके लिए, उसके कारण किसानों को पानी मिल जाएं, तो वो पानी से पराक्रब करके दिखाता है, उसी प्रकार से पानी बचाने के लिए, हमने माइक्रो इरिगेशन, स्प्रिंकलर, उन चीजों के लिए भी बड़ी आर्थिक मदद करके किसानों तक ये व्यवताएं पहुंचाना ने का प्रयास किया, किसानों को रोगों से बचाने के लिए, जादा उपच के लिए किसानों को नई नई वेराइटी के बीज दिये गए, किसान खेती के साथ साथ बिजली पैदा करे, अन्न दाता, उर्जा दाता भी बने, अपनी खुद की जरुते भी पूरी कर सके, इसके लिए पी एम कुसम अभियान भी चलाय जा रहा है, लाखों किसानों को सोलर पंप भी दिये गए हैं, उसी प्रकार से, आज तो मौसम के विशे में तो हमेशा दुनिया भर में चिंता का विशे बना हुआ है, अभी हमारे 36 गड़ के मुख्यमंत्री जी भी कितने प्र आकुरती का आती हैं, क्लाइमेट चेंज के कान क्या क्या मुसीबत आती है, बड़ा बड़े अच्छे धंग से उन्होंने वर्णन किया, अब आप जानते हैं, ओला वृष्टी और मौसम की मार से किसानों को सुरक्षा देने के लिए, हमने कई चीजों में परिवर्तन किये पहले के सारे नियमों में बड़लाव लाए, ताकि किसान को सरवादिक लाब हो, इस नुक्षान के समय उसको दिक्कत ना आएं, ये सारे परिवर्तन किये, पी-म फसल भीमा योजना इससे भी किसानों को बहुत लाब हो, और सुरक्षा मिले इसकी चिंता की, इस परिवर्त परिवर्तन के बाद किसानों को करीब-करीब, एक लाग करोड रुपिय की क्लेम राशे का भुक्तान किया गया है, ये एक लाग करोड रुपिया, इस संकट की घड़ी में, किसान के जेब में गया है, शाथ क्यों? MSP में बडोतरी के साथ साथ हमने खरीद प्रक्रिया में भी सुधार किया ताकि अधिक से अधिक किसानों को इसका लाब मिल सके रवी सिजन में 430 लाख मेट्रिक टन से जादा घेऊं खरीदा गया इसके लिए किसानों को 85,000 करोड से अधिक का भुकतान किया गया है कोवीड के दोरान गेहूं खरीद केंदरों के संख्या तीन गुना तक बढ़ाई है साथ ही दलहल, तिलहन इन खरीद केंदरों के संख्या भी तीन गुना बढ़ाई गई है किसानों की छोटी छोटी जरूरतों को पुरा करने के लिए किसान संबान निदी के तहर 11 करोड से अधिक हमारे हर किसान को और उसमें जादातर छोटे किसान है, दसमें से आठ किसान हमारे देश में चोटे किसान है बहुत छोटे छोटे जमीन की टुकडिए पर पल रहे है JASON ऐसे किसानों को करीब करीब डेल लाग करोड से भी जादा रुपिय सीधे उनके बैंक रिकाउट के पाथ भेजे गए हैं। और उस मदद की पुरी प्रक्रिया को बहुत आसान बनाया गया है। किसान क्रेडिट कार से जोड़ा गया है, के सिसी से जोड़ा गया है। दस हजार से ज़्यादा किसान उत्पादक संगटन हो, इनाम योजना के तहट ज़्यादा से ज़्यादा क्रुशी मंडियों को जोड़ना हो, मौजूदा क्रुशी मंडियों का आधुनी करण हो, ये सारे कार्य तेज गती से किये जा रहे हैं। देश के किसानों और देश की क्रुशी से जुड़े जो काम बीटे छे साथ वर्षों में हुए हैं। उन्होंने आने वाले पचीस वर्षों के बड़े राष्ट्रिय संकल्पों की सिद्धी के लिए, क्योंकि पचीस साल के बाद हमारा देश आज़ादी की शताब्दी मनाएगा। आज हम आज़ादी का अमरित महोत्सों मना रहे हैं। पचीस साल के बाद आज़ादी की शताब्दी मनाएगे। और इसके लिए इन पचीस वर्षों के बड़े राष्ट्रिय संकल्पों की सिद्धी के लिए एक बड़ा मजबुद आधार बना दिया है। बीच से लेकर बाजार तक हुए ये कार्य एक बड़ी आर्थिक ताकत के रुप में भारत की प्रगती की गती को सुनिशित करने वाले हैं। साथ यो हम सब जानते हैं कि एगरिक कल्चर एक प्रकार से राज्य का विशय है। और इसके विशय में अनेज्ए वार लिखा भी जाता है कि बें या तो राज्य का विशय है।53 भारत सरकार को कुछ नहीं कना चाहिए येसा भी कहा जाता है, कोईकि इस trai subject हैं और मैं जानता हूँ क्योंकि मुझे भी कई वर्षों तक गुजरात मैं मुख्यमंतरी के रुप में काम करने का अफसर मिला था, गुजरात का मुख्यमेंतरी रहते हुए, क्योंकि राज्ये की विशेज जिम्मेवारी है ये मैं जानता था और इस जिम्मेवारी को मुझे निबाना चाहिए, ये मुख्यमेंतरी के नाते मैं पूरी कोशिश करता था गुजरात का मुख्यमेंतरी रहते हुए मैंने कृशी व्यवस्था को, कृशी नीतियां और उनके खेती प्रट प्रभावों को बहुत निकर से अनुभव किया। और अभी हमारे नरेजसी जी तोमर मेरे गुजरात के कारकाल में क्या मैं काम कर रहा था उसका भी बड़ा बढ़न कर रहे थे। एक समयदा जब गुजरात में खेती कुछ फसलों तकी शिमित थी। गुजरात के एक बड़े हिस्से में पानी के अभाव से किसान खेती छोड़ चुके थे। दिया था। आज देश के एग्रिकल्चर और होट्रिकल्चर में गुजरात की एक बड़ी हिस्सेदारी है। अब आज गुजरात में बारा मेने खेती होती है। कच्छ जैसे क्षेत्र में भी आज वो फल सब्जिया पैदा होती हैं जिनके बारे में कभी सोच नहीं सकते थे। आज कच्छ का रेगिस्तान में से वहां की क्रिशी पैदावर विदेशों में एक्सपोर्ट होना शुरू हुआ है। भाईयों बैनों सिर्फ पैदावर पर ही फोकस नहीं किया गया। बलकि पूरे गुजरात में कोल चेन का एक बहुत बड़ा नेटवर तैयार किया गया। ऐसे अनेक प्रयास हो से खेती का दायरा तो बड़ा ही साथी खेती से जुड़े उद्योग और रोजगार भी बड़ी मात्रा में तैयार कुए है। और क्योंकि एक मुख्यमंत्री के नाते राज्य सरकार की सारी जिम्मेबारी होती हैं तो मुझे वो समय इन सारे कामों करना के अच्छा सा आउसर भी मिला और मैंने पूरी मेहनत भी की भाईयों और भेनों खेती में हुए ऐसे ही आधूरिक परिवर्तनों को आजहादी के इस अमरित काल में और विस्तार देने की ज़रुवत है। जल वायू परिवर्तन खेती ही नहीं बलकि हमारे पूरे इको सिस्टिम के लिए बहुत बड़ी चुनोती हैं। मौसम में बडलाव से हमारा मत्से उत्पादन, पशुओं का स्वात और उत्पादक्ता बहुत अधिक प्रभावित होती हैं। इसका नुक्षान किसानों को मच्वारे साथियों को उठाना पड़ता है। जलवायू परिवर्तन के कारण जो नए प्रकार के कीट, नई बिमारिया, महामारिया आ रही हैं, इससे इंसान और पशुधन के स्वात पर भी बहुत बड़ा संकट आ रहा है। और फसले भी प्रफावित हो रही है। इन पहलूँ पर गहन रिसर्ट निरंतर जरूरी है। जब साइंस, सरकार और सोसाइटी मिलकर काम करेंगे, तो उसके नतीजे और बहतर आएंगे। किसानों और वैज्ञानिकों का ऐसा गट जोड नई चुनोतियों से निपटने में देश की ताकट बढ़ाएगा। जीला स्तर पर साइंस आरधारित ऐसे क्रिशी मोडल खेती को अधिक प्रफेशनल, अधिक लापकारी बनाएंगे। आज जलवायू परिवर्तन से बचाव करने वाली तकनीक और पक्रियाओं को प्रोसाइट करने के लिए जो अभियान आज लौंच किया गया है उसके मूल में भी यही भावना है। भावी और भेनों ये वो समय है जब हमें बैक टू बेजिक और मार्ट फ़र फ्यूचर दोनों में संतुलन साधना है। जब मैं बैक टू बेजिक कहता हूँ तब मेरा आशाय हमारी पारमपारिक क्रशी की उस ताकत से हैं जिसमें आज की अधिकतर चुनोतियों से जुड़ा सुरक्षा कवज था। पारमपारिक रूप से हम खेती, परशुपालन और मच्छपालन एक साथ करते आए हैं। इसके अलावा एक साथ एकी खेत में एकी समय पर कई फसलों को भी उगाया जाता था। यानि पहले हमारे देश की एगरिकल्चर, मल्टी कल्चर थी लेकिन ये धीरे धीरे मोनो कल्चर में बदलती चली गई। बिन बिन परिस्थित्यों की वज़े से किसान एकी फसल उगाने लग गया, इस स्थित्य को भी हमें मिलकर बदलना ही होगा। आज जब क्लाइमेट चेंग की चुनोती बढ़ रही है, तो हमें अपने कारियों की गती को भी बढ़ाना होगा। बीते वर्सों में इसी भावना को हमने किसानों की आएमें बढ़ोतरी करने के लिए भी प्रोचाइट किया है। किसान को सिर्फ फसल आधारित इंकम सिस्टिम से बहार निकाल कर उन्हें वेल्यू एडिशन और खेती के अन्य विकल्पों के लिए भी प्रेरित किया जा रहा है। और छोटे किसानों के इसकी बहुत जरूरत है और इसलिए हमने पूरा ध्यान सो में से अस्सी जो छोटे किसान है उन पर लगाना ही है। और हमारे किसानों के लिए इसमें पसुपालन और मत्सेपालन के साथ मदुमख्य पालन, खेत में सौर और जा उत्पादन, कचरे से कंचन यानि इथेनौल, बायो फ्यूल ऐसे विकल भी किसानों को दिये जा रहे हैं। मुझे खुसी है कि 36 गड़ समेत देश के किसान इनी तेजी से इन सारी नई नई बातों को अपना रहे हैं। खेती के साथ साथ दो चार और चीचों का विस्तार कर रहे हैं। साथियो मौसम की स्थानिय परिस्तितियों के अनुसार फसलों का उत्पादन हमारी पारंपरी कृशी की एक और ताकत है। जहां सूखा रहता है वहां उस प्रकार की फसलों का उत्पादन होता है। जहां बाड रहती हैं पानी जादा रहता है जहां बर्फ रहती हैं वहां उस प्रकार की फसले उगाई जाती है। मौसम के हिसाब से उगाई जाने वाली इन फसलों में nutrition value भी ज़्यादा रहती हैं। विशेश रुप से जो हमारे मोटे अनाच मिलेट्स हैं उनका भहुत महत्व हैं। एक्षपर्स कहते हैं कि हमारे स्वास्त को मजबूती देते हैं। इसलिए आज की lifestyle में जिस प्रकार की मिमारिया बढ़ रही हैं। उनको देखते हुए हमारे इन मिलेट्स की डिमांड बहुत अधिक बढ़ रही है। मेरे किसान भावियों बहरों आपको जान करके खुशी हुई। भारत के प्रयासों से ही UNO सयुक्त राश्त संग ने अगले वर्ष यानी 2023 को इंटरनेशनल येर ओफ मिलेट्स गोशित किया है। ये मिलेट्स की खेती की हमारी परंपरा, हमारे अनाज को अंतर राश्तिय स्तर पर सोकेश करने का और नए बाजार तलासने का बहुत बड़ा आउसर है। लेकिन इसके लिए अभी से काम करना पड़ेगा। आज इस अवसर पर मैं देश के सभी सामाजीक स्वैचिक संगट्रों नों से कहूंगा कि मिलेट्स से जुड़े फुट फेस्टिबल लगाएं। मिलेट्स मेंसे नई नई फुट वेराइटी कैसे बनें। इसकी परधाएं करें। क्योंकि 2023 में अगर दुनिया में हमें अपनी बात लेके जाना है तो हमें इस चीजों में नयापन लाना पड़ेगा। और लोगों में भी जागरूता बढ़ा है। मिलेट्स से जुड़ी नई वेबसाइट भी बनाई जा सकती है। लोग आएं मिलेट्स से क्या क्या बन सकता है, क्या कैसे बन सकता है, क्या फाइदा हो सकता है। एक जागरूत्य का अभियान चल सकता है। मैं मानता हूँ कि इसको इसके फाइदे क्या होता है। इससे जुड़ी रोचक जानकारी हम इस वेब साइट पर रख सकते हैं ताकि लोग उसको उसके साथ जुड़ सकते हैं. मैं तो सभी राज्यों से भी आगरा करूंगा कि आपका राज्य का एग्रिकल्चर डिपार्टमेंट, आपकी एग्रिकल्चर उनिवर्सिटीज, आपके साइंटिस्ट और प्रोग्रेसिव किसान इन में से कोई टास्पोर्स बनाईए और 2023 में जब विश्व मिलेट येर मनाता होगा, तब भारत को उसे कैसे योगदान करें, भारत कैसे लीड करें, भारत के किसान उसमें कैसे फाइदा उठाएं, अभी से उसके तैयारी करने च आजों को और विख्सीत करना बहुत जरूरी है, मकसद ये कि देश के अलग-अलग हिस्सों में, अलग-अलग जरूरतों के हिसाब से उन्हें उगाया जा सके, आज जिन क्रॉप्स की वराइटी लॉंच हुई है, उनमें इन प्रयासों की जलग भी हमें दिख रही हैं, मुझे ये भी बताया गया है, कि इस समय देश में, देड़ सो से अधिक क्लस्टरस में, वहां की परिसितियों के मुताबिक, कृशी तक्नीकों पर प्रयोग चल रहे हैं, साथियों, खेती की जो हमारी पुरातन परंपराए हैं, उसके साथ साथ मार्च टू फ्यूचर, पहले मैंने कहां बेक टू बैजिक, और फिर इसके साथ जोड़ना है, मार्च टू फ्यूचर भी उतना ही आवश्यक हैं, फ्यूचर की जब हम बात करते हैं, तो उसके मूल में आधुनिक टेक्नोलोजी है, खेती के नए औजार है, आधुनिक क्रशी मशीनों और उपकरोनों को बढ़ावा देने का प्रयासों का प्रणामा दिख रहा है, आने वाला समय स्मार्ट मशीनों का है, स्मार्ट उपकरोनों का है, देश में पहली बार गाउं की प्रॉपर्टी के दस्तावेत तयार करने में ड्रॉन की भुमी का हम देख रहे हैं, अब खेती में भी आधुनिक ड्रॉन्स और सेंसर्स के उप्योग को बढ़ाना है, इससे खेती से जुड़ा हाई क्वालिटी डेटा हमें मिल सकता है, ये खेती की चुनोतियों से जुड़े रियल टाइम समाधान तयार करने में भी मदद करेगा, हाल में लागू की गई नई ड्रॉन निती, इसमें और सहाएक सुद्ध होने वाली हैं, साथियों, बीच से बाजार लेकर के बाजार तक, ये बीच से बाजार तक का जो पूरा इको सिस्टिम है, देश उसे जो तयार कर रहा है, उसे हमें लगातार आधुनिक बनाते रहना है, इसमें आर्टिफिशल इंटेलिजन्स, डेटा अनालिटिक्स और ब्लॉक्चेन टेक्नोलोजी डिमांड और सप्लाइ इससे जुड़ी चुर्योतियों को दूर करने भी बहुत मदद कर सकती हैं, हमें ऐसे इनोवेशन्स, ऐसे स्टार्ट अप्स को प्रमोट करना है, जो इन तक्निकों को गाउं गाउं तक पहुंचा सके, देश का हर किसान, विशेश रुप से छोटा किसान, इन नए उपकरण, नई टेक्नोलोजी का उप्योग करेगा, तो कृसी सेक्टर में बड़े परिवरतन आएंगे, किसानों को कम दाम में आधुनिक टेक्नोलोजी उप्लब्त कराने वाले स्टार्ट अप्स के लिए भी ये बहतरी अवसर है, मैं देश के युवाओं से इस अवसर का लाप उठाने का आग्रह करूँगा, साथियों, आजादी के इस अमरित काल में हमे क्रिशी से जुड़े आधुनिक विज्ञान को गाउं गाउं घर गर तक पहुंचाना है, नई राष्ट्रिय सिक्षानीती में इसके लिए कुछ बड़े कदम उठाये गए हैं, हमें अब कोशिज करनी हैं कि मिडल स्कूल लेवल तक क्रिशी से जुड़ी रिसर्च और टे कारे विद्यारतियों के पास एविकल्प हो कि वो क्रिशी को केरियर के रुपे चुनने के लिए खुद को तयार कर सके, साथियों आज जो अभ्यान हमने शुरू किया है, इसको जनांदोलन में बदलने के लिए हम सभी को अपनी भागीदारी सुनिश्चीत करनी हैं, देश इसको कूपोशन से मुक्ति देने के लिए, जो अभ्यान चल रहा है, राष्ट्रिये पोशन मिशन को भी ये अभ्यान ससक्त करेगा, अब तो सरकार ने ये भी फैसला लिया है, कि सरकारी योजना के तहट गरीबों को स्कूलों में बच्चों को 45 चावल ही दिया जाएगा, हाल में ही मैंने अपने ऑलिम्पिक केम्पियन से पोशन को लेकर जागरूपता बढ़ाने के लिए, हर एक खिलाडी से मैंने आगरे किया था, कि आप कम से कम आने वाले एक दो साल में कम से कम 75 स्कूलों में जाने का आगरे कर रखें, वहां विद्यार्तियों से पोशन के सम समझ में बाते करे, फीजिकल एक्सेसाइज की समझ में बाते करे, आज मैं सभी शिक्षा भी दो, सभी क्रशी वैज्ञानी को, सभी समस्थानों को कहूंगा, कि आप भी आज़ाजी के अमरित महोचव के लिए अपने लक्ष ताय करे, पच्चतर दिन का अभियान उठा ले कोई, पच्चतर गावों को गोज लेकर के परिवर्तन का अभियान उठा ले, पच्चतर स्कूलों को जागृत करके, हर एक स्कूल को कोई काम में लगा दे, ऐसा एक अभियान, अगर देश के हर जीले में, अपने स्तर पर भी, और संसान के स्तर पर भी चलाया जा सकता है। इसमें नई फसलों, फोटिफाइड बीजों, जल वायू परिवर्तन से बचाव को लेकर किशानों को जानकरी दी जा सकती है। मुझे विश्वास है कि हम सब का प्रयास, ये सब का प्रयास बहुत महत्वपुन है, हम सब का प्रयास मौसम के बडलाव से देश की खेति को बचाएगा, किसान की समुद्धी और देश के स्वास्त की सुरक्षाभी सुनिशित करेगा। एक बार फिर सभी किसान साथियों को नई क्रॉप वराइटी और नए राष्ट्रिय रिसर्च संस्तान के लिए मेरी तरफ से बहुत बहुत बढ़ाई, फिर से एक बार जिन युनिवर्सिटियों ने आज पुरस्कार प्राप्त किया है, उन युनिवर्सिटिज के सभी वि द्यार्तियों को, वहां की फैकल्टीज को, वहां की वाइस चांसेलर को, उन सब को भी मेरी तरफ से बहुत बहुत बढ़ाई, वैज्ञानिक साथियों को अनेक अनेक शुब कामना है, ताकि वैज्ञानिक व्यवस्ता ही, वैज्ञानिक मन ही, वैज्ञानिक तरीका ही, झाल